किसान के जो पैकेट की खुद की कीमत है वो भी तेरह रुपये है और यहाँ पे जो आलू बिका है वो बिका है दस रुपये पैकेट। लेकिन उस किसान ने एक समझदारी ये, नमस्कार किसान भाइयों, मैं विकास गौड़, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं कुछ नए आलू के बारे में भी बात करूंगा और साथ में कुछ मंडियों के बारे में मैं आपके लिए बताऊंगा। तो फिलहाल की कंडीशन में अगर नए आलू की हम बात करें तो नए आलू की अराइवल जो मंडियों में आ रही थी उसमें थोड़ी हल्की सी गिरावट आई है, यानी जो गाड़ियाँ काफ़ी तेज़ी से मंडियों में आ रही थी नए आलू की, उसमें कुछ हद तक कमी देखी गई है। इसके कारण के बारे में तो काफ़ी लोगों को पता भी होगा, लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में बात करूंगा इसके बारे में। और साथ में कोल्ड की अभी पोजीशन क्या है, कोल्ड में कुछ जगह या ज़्यादातर जगह पे बोली लगना हो गई है बंद, और फिलहाल किसान के लिए छूट दे रखी है कि अपने आलू को आप कहीं भी बेच सकते हो, क्योंकि अभी बोली और भी लगती थी, लेकिन कारण ये है कि व्यापारी इस समय सरेंडर कर रहे हैं, व्यापारी ज़्यादा अच्छा माल खरीदने की कोशिश नहीं कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा मिनिमम रेट में खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब आप ये मान लीजिए अगर मंडी में आलू पाँच सौ रुपये बिक रहा है तो वो अब उस माल को चार सौ रुपये पहले ही डाउन करके खरीदना चाह रहे हैं, क्योंकि उनको पता कर यहाँ से दस बीस रुपये और डाउन हो जाएगा तो कम से कम हम बच्चे तब भी जाएंगे या बराबर में छूट जाएंगे। अब उनकी भी बात कहीं तक सही है जो व्यापारी लोग हैं, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ आज मंडियों के जो भाव बताऊंगा वो लगातार दो या तीन दिन के भाव से आप कंपैरिजन करोगे तो वहां पे लगातार गिरावट देखने को आज भी मिल रही है। सारी कुछ जानकारी इस वीडियो में आपके लिए देने वाला हूं। और साथ में आपको मैं बता दूं, मंडियों में अराइवल कम होने के बावजूद भी अभी भी गिरावट लगातार जारी है और इसको कोई भी नजरअंदाज नहीं कर सकता कि मार्केट में अभी गिरावट है तो गिरावट है। और मैं आपके लिए जो नए आलू के बारे में जो बता रहा था, फिलहाल अभी जो खुदाई काफ़ी तेज़ी से वहाँ पे चल रही थी, लेकिन उसमें कुछ हद तक कमी देखी गई है, क्योंकि वहाँ पे जो व्यापारी आलू खरीद रहे थे, जैसे ही मंडियों में रेट गिरे हैं तो उनको भी थोड़ा समझ में आया कि हमें भी कच्चे आलू की जो फसल है ज़्यादा तेज़ी से नहीं खरीदनी चाहिए, क्योंकि जितनी तेज़ी से हम खरीदेंगे तो हो सकता है जैसे यहाँ से खरीद के ले जाएँ हम पंद्रह रुपये किलो, हो सकता है मंडी में जाके भी वो पंद्रह बिके तो इसमें भाड़ा भी अपने गांठ से जाए। लेकिन पहले ये हो रहा था कि जो खरीद रहे थे वो मुनाफे में गाड़ी जा रही थी, लेकिन अब कच्चे आलू की भी जो गाड़ी खरीद रहे थे व्यापारी, उनको भी लगातार साथ साथ घाटा हो रहा था। इसकी वजह से भी उन्होंने माल खरीदना कर दिया है कम, और जिसकी वजह से कच्ची जो आलू की खुदाई थी वो भी काफ़ी स्लो हो चुकी है और अराइवल भी आप कम देख रही हो। जो व्यापारी ने खरीद लिया वो तो आपको भेजना ही पड़ेगा, इस चीज़ को आप देख सकते हो। तो ये सभी कारण बनने हैं। तो इसके बारे में मैं आपके लिए कुछ एक और जानकारी देने वाला हूं कि फिलहाल काफ़ी लोगों का ये मानना है कि अब आने वाले टाइम में ये जो कोल्ड में आलू है इसका क्या होगा। अब देखिए, इसमें काफ़ी लोगों का ये मानना है कि वो ये सोच रहे हैं कि अभी आलू यहाँ से लगभग दो सौ तीन सौ रुपये दोबारा रिपीट करेगा या दोबारा उछाल आएगा। तो इसके लिए मैंने वैसे तो काफ़ी टाइम से आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन आज मैं आपके लिए बता दूं कि अभी जो मार्केट में आलू है या कोल्ड में जो आलू है, जो हम ये सोच रहे थे कि ऊना आएगा और 10 से 15 या 20 दिन में ऊना ख़त्म हो जाएगा, तो आप ऊना या होशियारपुर को आप इस समय नहीं ऐसे ख़त्म कर सकते, क्योंकि हर जगह जो अब आलू की खपत या आलू जैसे मंडियों में जा रहा है वो बहुत काफ़ी स्लो स्लो स्पीड में जा रहा है। मतलब बहुत सोच समझ के किसान जो कच्चे आलू की फसल है उसको वो खोद रहे हैं, तब वो मार्केट में उसको भेज रहे हैं। पहले ये था कि जितनी जल्दी हो सके जल्दी खोद के मंडी में पहुंचाइए और पैसा वहां से निकालिए। पहले ये हो रहा था आज से लगभग आठ दस दिन पहले, लेकिन अब ये बंद हो चुका है। अब फिलहाल किसान भी पीछे की तरफ मूव कर रहे हैं। उनको पता है कि ये जो अराइवल मंडी में पुराने आलू की ज़्यादा है, ये थोड़ी कम हो जाएगी, तब हम और खुदाई करेंगे। और इससे बेनिफिट हमारा ये भी है कि हमारे जो आलू का साइज इस समय है वो ही थोड़ा और ज़्यादा फूल जाएगा या और ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। और इस समय जो मैं आपके लिए बता रहा हूँ नए आलू के बारे में, ये मैंने वहाँ के किसानों से भी जानकारी ली है कि वो खुद बता रहे हैं इस बात को कि पहले हम जल्दी से जल्दी खोदना चाह रहे थे, लेकिन अब वो क्या है कि हम बहुत ज़्यादा कम स्पीड में खोदना चाहेंगे और देख माहौल को देखते हुए खोदना पसंद करेंगे। तो इसको देखते हुए क्या अब ये नहीं लग रहा है कि जो आलू आपका 20 दिन में ख़त्म होना था वो अब एक महीने में ख़त्म होगा, यानी 30 दिन में ख़त्म होगा, 10 दिन वो भी खींच लिया जाएगा। तो ये सारी कुछ कंडीशन है, ये अपने आप में चलती रहेंगी। तो इसमें आपके लिए बस यही है, थोड़ा सोच समझ के और दिमाग का यूज जरूर करते रहिए। और मैं फ़िलहाल अभी कुछ मंडियों के बारे में आपके लिए कुछ भाव के बारे में बता देता हूँ, फिर मैं आपके लिए कुछ अलग बताने की कोशिश करूँगा। तो देखिए, अगर मैं भाव के बारे में आपके लिए बताऊं तो आज का अगर पानीपत का मंडी का मैं भाव बताऊं तो आप इसका जो भाव सुनोगे, शायद ही ये जो भाव है मैंने इतना कम भाव अभी तक शायद नहीं देखा था। कुछ टाइम पहले देखा था, केवल दो चार दिन के लिए भाव आया था। लेकिन आज की स्थिति में चिप्सोना आलू का जो रेट है पानीपत मंडी में छः सौ से लेकर साढ़े सात सौ रुपये हो चुका है। ये लगभग लगातार पचास से सौ रुपये की लगातार गिरावट हो रही है। आज भी पचास रुपये की गिरावट हुई है, कल आठ सौ रुपये था, आज साढ़े सात सौ रुपये पे आ चुका है चिप्सोना आलू। और यहाँ अगर गाड़ी की बात करूँ तो गाड़ी केवल चौदह गाड़ी है और उसमें भी पांच गाड़ी बैलेंस है, यानी वहाँ पे मार्केट की डिमांड ही कम हो गई है, आप ये सोच सकते हो। अब सैंतीस सत्तानवे आलू की बात करूं तो ये बिका है चार सौ सत्तर से लेके यानी साढ़े चार सौ से लेके साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास या पौने छः सौ रुपये के आसपास बिका है। और ख्याति पुखराज बिका है चार सौ से लेके पाँच सौ रुपये का वहाँ पे पानीपत मंडी में। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा हालत ख़राब है। अगर इस रेट को या इस आलू को बढ़ने में भी लगभग मान लेते हैं अराइवल कम हो गई मंडी में, फिर भी काफ़ी टाइम लग जाएगा। इस बात को आपको सोचना चाहिए, लगभग आठ दिन या दस दिन फिर भी ले जाएगा अराइवल कम होने के बावजूद भी। अब बात करते हैं दिल्ली मंडी के बारे में, तो दिल्ली मंडी में भी यही हाल है। चिप्सोना बिक रहा है साढ़े छः सौ से लेके साढ़े सात सौ आठ सौ रुपये तक वीआईपी क्वालिटी का, चाहे वो चरणौसी का हो या अलीगढ़ का हो, इसी में दोनों ही आप जोड़ सकते हो। सूर्या की बात करें सात सौ से लेकर साढ़े आठ सौ रुपये, पौने नौ सौ, नौ सौ रुपये तक अच्छी क्वालिटी का वीआईपी क्वालिटी का बिक रहा है। और सैंतीस स्थान में छः सौ से साढ़े छः सौ रुपये यही बिक रहा है, अच्छी क्वालिटी है तो सात सौ रुपये भी है। और अगर पुणे मंडी की बात करें तो पुणे मंडी में आज उन्नीस से बीस रुपये किलो बिका है और वीआईपी क्वालिटी का आलू है वो इक्कीस रुपये किलो बिका है। अब बेंगलोर मंडी की बात करें तो बेंगलोर में बिका है सोलह से बाईस रुपये किलो वीआईपी क्वालिटी का सैंतीस स्थान आगरा वाला। और चेन्नई की बात करें तो चेन्नई में बिका है इक्कीस से बाईस चौबीस रुपये किलो बिक रहा है। तो इसमें आप देख रहे हो काफ़ी ज़्यादा हर जगह गिरावट है, चेन्नई में भी कुछ गिरावट आपको देखने को मिल रही है। अब देखिए, अगर आप ये सोचें कि साउथ के लिए आलू कहाँ से आएगा, तो साउथ में भी कुछ फसल हैं, जैसे कोल आ रहा है या ऊटी की फसल आज भी चल रही है और कुछ नई नई फसल भी वहाँ पे आ रही हैं, वहाँ पे रोटेशन चलता ही रहता है। ये कोई नई बात नहीं है, ये हर साल की बात है। बस इतना अंतर था कि इस बार हसन कम था, जिसकी वजह से ये थोड़ा बहुत वहाँ पर रेट मिल गया था।
अब बात करते हैं कानपुर की, तो कानपुर में जो मोटा आलू वो बिक रहा है सैंतीस सत्तानवे का ग्यारह से बारह रुपये किलो, अच्छी क्वालिटी का, वीआईपी क्वालिटी का, बाकी इससे नीचे भी बिक रहे हैं। और हॉलैंड की बात करें नौ से दस ग्यारह रुपये किलो बिक रहा है ये भी। और सिंदूरी की बात करें ये भी दस ग्यारह रुपये किलो बिक रहा है, वीआईपी क्वालिटी के रेट में बता रहा हूँ, अच्छी क्वालिटी के। और बाकी अगर गुल्ले की बात करूँ सैंतीस सतानवे की, वो पाँच रुपये से लेकर सात आठ रुपये किलो तक बिक रहा है, इससे ऊपर बिक ही नहीं रहा है। और किर्री का तो कोई भाव नहीं है, फ्री में ले जाओ कैसे भी ले जाओ। और अगर बाराबंकी की बात करूँ तो तीन सौ से लेकर चार सौ रुपये का बिक रहा है लगभग, जो राजेंद्र वन आलू होता है। तो आपको मैं बता दूं, नए आलू में दोबारा जो खुदाई तेजी से चलेगी वो बीस नवंबर से दोबारा तेजी पकड़ेगी जो नए आलू की खुदाई है। उसके बाद आप खुद सोच सकते हो कि आने वाले टाइम में जो मैंने आपको पहले बताया चिप्सोना आलू आज भी अगर आपका इतने रेट के बावजूद भी साढ़े सात सौ छः सौ रुपये बिक रहा है तो ये आपका कम नहीं है। हालांकि आपको जब ज़्यादा महंगाई मिल गई है या ज़्यादा तेज़ी मिल गई है उसके आधार पर ये काफ़ी डाउन हमें लग रहा है। फिलहाल अगर आप देख रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा इतने बुरे हालत है, इतने बुरे हालत के बावजूद भी आप, आप देख सकते हो काफ़ी रेट रुका हुआ है। तो इस समय आपको अपने आलू के बारे में खुद निर्णय जरूर लेना चाहिए, थोड़ा सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए। वैसे सोच समझने की बात कहें तो काफ़ी टाइम पहले भी आपने नहीं सोचा था, तो इस समय काफ़ी लोगों को यही कह के रोका जा रहा है कि अभी भी आगे चल के आलू में काफ़ी तेज़ी आने वाली है या कुछ और होने वाला है। और मैं आपको बता दूं कि कोल्ड का हाल ये है कि कल एक कोल्ड में लगभग आप किर्री का रेट सुनोगे तो शायद ही आपको बुरा लगेगा। वैसे बताना नहीं चाहिए लेकिन बताना तो ज़रूरी है, क्योंकि हर चीज़ के बारे में बताते हैं तो इसके बारे में भी बताना ज़रूरी है। जब हम किसी का तेज़ी का भी बताते हैं तो गिरावट का भी बताना पड़ेगा। एक कोल्ड में कल जो किर्री आलू है उसका जो पैकेट एक बिका है दस रुपये का पैकेट बिका है किर्री साइज का। आप ये मान सकते हो कि किसान का भाड़ा तो छोड़िए, किसान के जो पैकेट की खुद की कीमत है वो भी तेरह रुपये है और यहाँ पे जो आलू बिका है वो बिका है दस रुपये पैकेट। लेकिन उस किसान ने एक समझदारी ये दिखाई कि उस आलू को वो अपने घर ले गया और वहाँ पे किसी रेट में उसने दस बीस पचास रुपए में जो बांटा बांट दिया। और यही आलू जो आपको मैंने बताया है, जो एक रुपये किलो वाला आलू है किर्री साइज का, यही आलू आपको बाजार में बरूले के रूप में लगभग मेरे हिसाब से पचास रुपये किलो खाने को मिल रहा होगा। तो ये सारी कुछ बातें हैं दोस्तों। तो आपको इस वीडियो में जो मैंने आपको बताया है, अगर आपको ये कुछ बातें सही लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद है। नमस्कार।